हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है। और आज मैं बना रही हूँ पिट्ठा। पिट्ठा बनाने के लिए मुझे जो जो सामग्री चाहिए वो है तीसी। ये देखिए, ये तीसी है। ये हम लोग इसको देसी अपने भाषा में इसे चिकना बोलते हैं, लेकिन ये तीसी है और ये घर का है। उसे हम भून के पाउडर बना लिए हैं, उसको भून लेते हैं कढ़ाई में। उसके बाद ठंडा होने के बाद उसको मिक्सी में पीस के पाउडर बना लेते हैं। ये जो तीसी है, ये मेरे घर का तीसी है और इसमें देखिए हम गुड़ मिला दिए हैं, सूखा वाला गुड़ है, उसे हम मिक्स कर दिए हैं। गुड़ को हम नन्हा नन्हा कर दिए हैं और इसे हम मिला देंगे। आज हम तीसी का पिट्ठा बनाएँगे। पिट्ठा बनाने के लिए चाहिए चावल का आटा, ये भी मेरे घर का ही है। मैं गाँव गई थी तो मैं लाई थी वहीं से। और ये देखिए गर्म पानी, इसको सानने के लिए, आटा गूँथने के लिए हमको चाहिए पानी। पानी जो है उबालना है, उबाल के फिर आटा को हम सानेंगे। और हम पिट्ठा जो बनाएँगे, दो प्रकार का पिट्ठा बनाएँगे। ये मतलब एक में तीसी भर के बनाएँगे और थोड़ा में आलू भर के बनाएँगे। आलू मटर बनाएँगे, उसमें भरेंगे ग्रेवी के लिए। तो हम देखिए बना रहे हैं, प्याज डाल दिए हैं और मिर्ची, अदरक सब डाल के भून लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा मसाला हम डाल देंगे। और देखिए आलू को हम उबाल लिए थे, पहले ही उबला हुआ आलू है, इसे हम चूर कर दिए हैं। और धनिया पत्ती काट के रख लिए हैं और थोड़ी सी मटर भी है। और देखिए इसी तरह हम लाल इसको हल्का सा कर देंगे, फिर इसमें थोड़ा थोड़ा मसाला हम डाल देंगे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे मटर और आलू, दोनों को अच्छे से भूनेंगे। आलू जो है एकदम पीस जाना चाहिए, आलू एकदम उसमें रहना नहीं चाहिए कि मतलब दाना दाना जैसा आलू नहीं रहना, आला आलू को भरता ऐसा बना देना है। और फिर इसमें हम डाल देंगे और धनिया पत्ती सब डाल के फिर इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे।
और थोड़ा में हम आलू चावल का आटा फिर गूँथेंगे। गर्म पानी जो है उबलना चाहिए। ये नहीं कि गर्म पानी बस खाली गर्म हो गया बस ऐसे में आटा नहीं लगता है, नहीं मतलब आटा सनाएगा। चावल का आटा जो है गूँथने के लिए हमें पानी चाहिए, वो भी बहुत उबाला हुआ पानी, जो कि पूरा एकदम खौल जाए पानी, वैसा पानी चाहिए आटा लगाने के लिए। उससे क्या होता है ना, चावल का आटा जो है अच्छे तरीके से सानने में आ जाता है, बनता है सानने में, और ऐसे नहीं वो सनेगा ठंडा पानी से। तो देखिए फ्रेंड्स, एकदम पानी इतना गर्म है कि उसमें हाथ से तो नहीं मतलब आटा लगा पाएँगे। तो हम डब्बू से पानी डाल रहे हैं, गर्म पानी, और छुलनी से मिला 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 कर थोड़ा थोड़ा आटा को कर रहे हैं। इसी तरह हम आटा को मिलाएँगे। ये जो है आटा यही पानी में सीज जाता है और थोड़ा सा हाथ में ठंडा पानी ले करके इसे हम मिला देंगे अच्छे तरीक़ा से। इसे गूँथना पड़ता है। और देखिए थोड़ा सा आटा हम निकाल दिए हैं थाली में और इसी तरह हम दो दो भाग में मतलब कि हम बांट दिए हैं आटा को, क्योंकि मेरा गमला जो है वो थोड़ा छोटा है। तो देखिए बना रहे हैं हम। इस थोड़ा सा हाथ में हम तेल लगा लिए हैं और देखिए इस तरह कटोरी टाइप का बना बना के इसमें हम डालेंगे। और देखिए मेरे हस्बैंड हमको हंसा रहे थे, इसीलिए हम हंस दिए, हंसने लगे। और देखिए इसी तरह हम इसमें तीसी में जो गुड़ मिला के रखे थे और बलग में आलू का भी ग्रेवी बना के रखे हैं, उसको भी इसमें डालेंगे। और इसी तरह हम देखिए किस तरह मेरा हाथ देखिएगा कि मैं <laughs> किस तरह बना रही हूँ। ये मैं अपनी माँ से सीखी हूँ बनाने के लिए। मेरी माँ जब बनाती थी मायके में, तब मतलब कि तब हम सीखे थे शादी के पहले ही। और ये जो पिट्ठा है, हम लोग बहुत दिन के बाद खा रहे हैं। कभी मौका ही नहीं मिल पाता है ठंड दिन में घर जाने का तो नहीं खा पाते हैं। ये पिट्ठा जो है हमारे तरफ़ बिहार में पूस में खाते हैं। इसे पूस पिट्ठा भी बोलते हैं और पूस में ही बनाते हैं अक्सर।
और अभी तो पूस तो निकल गई है, हम अभी बना रहे हैं, क्योंकि घर से लाए थे आटा चावल का तो टाइम ही नहीं मिल रहा था बनाने के लिए। सोच रहे थे कब बनाएँगे कब बनाएँगे करके, लेकिन नहीं बना पा रहे थे। तो आज सोचे हम बना ही लेते हैं मेरे घर में। मेरी बेटी को बहुत पसंद है और हस्बैंड को भी पसंद है, छोटे वाले बेटा को भी पसंद है और बड़े वाले जो बेटा है उसको तो पसंद ही नहीं है। और तो हम इसी तरह सारे पिट्ठा को जो है कि तीसी से भर लेंगे और आलू से भी भर लेते हैं। और देखिए हम पहले ही यहाँ गैस पे पानी रख दिए थे कढ़ाई में। पानी में उबाल आने आने देना है। उसके बाद इसमें इसको सभी को देना है। मतलब जितना आपके कढ़ाई में आ जाए पाँच छः पिट्ठा, उसके बाद इसको ढक देना है। और ढकने के बाद देखिए थोड़ी देर के बाद मैं इसको ढक्कन हटाई, देखिए कैसे ये खोल रहा है। ये जो है कि सीज गया है। सीजने में इसको टाइम नहीं लगता है क्योंकि हम गर्म पानी से भी इसको आटा को लगाए थे। देखिए जब ये सीज जाएगी तो ये ऊपर की ओर और ऊपर आ जाती है तो इसे निकाल देना है। इसी तरह हम सभी पिट्ठे को तल लेंगे, आलू वाला भी और तीसी वाला भी कर देंगे। और इसके साथ में हम बनाए हैं टमाटर की चटनी, वो तो नहीं दिखा पाए, दूसरे वीडियो में हम बना के दिखाएँगे टमाटर की चटनी। और फ्रेंड्स मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और देखिएगा, क्योंकि इतना मेहनत से वीडियो हम बनाते हैं तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो कैसा बना है और कैसा बना है पिट्ठा। देखिए मेरी बेटी और बेटा खा रहे हैं।
नीचे वाला गरम नहीं है। इसके अंदर चिकना है। क्या है? मेला। देखिए यहाँ से फट रहा है।
तो देखिए मैं तोड़ के भी आप लोग को दिखा दे रही हूँ कि कैसा बना है मेरा पिट्ठा। और अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।